कई बार शत्रु इतने ज़्यादा होते हैं कि जीवन में हर कदम पर परेशानी देते हैं। कई बार तो अपने ही शत्रु होते हैं और कई बार आपके ऑफिस में आपके साथ काम करने वाले लोग। आप व्यापारी हैं तो आपके कंपटीटर बहुत हो गए हैं। अब ये कंपटीशन का ज़माना तो है, लेकिन बहुत बार क्या होता है, लोग आपसे जलते हैं और आपकी देखा देखी ही बहुत कुछ ऐसा करते हैं कि आपको नुकसान हो जाए। कई बार तो आपके जो व्यवसाय में जो आपके स्टाफ है वही आपसे जलने लगते हैं, वही आपको हानि पहुंचाते हैं। तो क्या करें कि शत्रु दबे रहें, चाह कर भी आपके बारे में कुछ बुरा ना कर पाएँ, क्योंकि इन शत्रु जो गुप्त शत्रु हैं उनसे जो बच निकलना है वो एक टेढ़ी खीर है। आप जो सामने से आपसे दुश्मनी कर रहा है फिर भी आपको पता है, अगर ओपन है कोई तो आप जान रहे हैं वो आपसे दुश्मनी कर रहा है, उसको कैसे हैंडल करना है। लेकिन जो गुप्त शत्रु हैं, जो आपका सब भेद जान रहा है, आपके बारे में ए टू जेड जानता है, लेकिन फिर भी आपसे दुश्मनी करता है, ऐसे लोगों को मज़ा चखाने के लिए आज हम एक बहुत ही नायाब उपाय बताएंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहली बात तो शनिवार का दिन चुनिए, क्योंकि शनिवार का दिन अगर आप कोई भी उपाय करते हैं तो वो कारगर होता है, हंड्रेड परसेंट अचूक आपको इसका फ़ायदे मिलते हैं। क्या करेंगे, चालीस दाने यानी फोर्टी, जिसको चालीस कहते हैं, चालीस दाने आप चावल के लीजिए। काली दाल जिसको उड़द कहते हैं उसके अड़तीस यानी थर्टी एट दाने लीजिए, दोनों को ले लें। अब आप अपने घर से बाहर निकलें, कहीं भी मिट्टी में गड्ढा कर लें। गड्ढा करने के बाद आप लगातार अपने इष्ट देव को याद करें, भगवान को स्मरण करें, क्योंकि सबसे बड़े तो भगवान हैं। अब उसके बाद आप इस गड्ढे में ये जो चालीस दाने चावल हैं, अड़तीस दाने उड़द के हैं, इसको डाल दें दोनों को। अब एक नींबू भी लेके रखना है आपको, उसको हाफ करें नींबू को, और नींबू को दोनों ही नींबू इसी चावल और दाल जो आपने काली उड़द की दाल लिए हैं इसमें डाले हुए हैं, उसमें अपने दुश्मन का नाम लेते हुए दांत पीस पीस कर आप पिसोड़िए। यानी कि अब मान लेते हैं आपके दुश्मन का नाम कुछ भी है, आप उसका नाम लीजिए, दांत पीस के यानी पूरे गुस्सा के साथ, पूरे क्रोध के साथ उसका नाम लीजिए और नींबू को मसल के अच्छे से पिचड़ के उसमें समाप्त कर दीजिए, यानी कि नींबू अच्छे से निचोड़ दीजिए। लगातार शत्रु का नाम लेना है। अब वहाँ पर जो मिट्टी आपने किया है उसको ढक दीजिए मिट्टी से, नींबू भी उसी में डाल के ढक दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर से आपको क्या करना है, बिना पीछे मुड़े, आप पीछे उलट के नहीं देखिए, अब अपने अंदर घर चले आइए, पैर हाथ धोइए, आराम से घर के अंदर चले जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। बेवजह जितने भी दुश्मन हैं आपके, जो आपके बारे में बुरा सोचते हैं, बुरा सोचने के पहले तिलमिला उठेगा। आप देखिएगा धीरे धीरे आपके शत्रु कम हो जाते हैं। ये लगातार तीन शनिवार भी आप कर सकते हैं। अगर एक से ज़्यादा शत्रु हैं तो उनका सबका नाम लेते रहिए। ये बहुत अचूक उपाय है। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।